जय गुरु जी संगत जी। जल्दी जल्दी से लाइव आ जाइए संगत जी। पाँच सात मिनट पहले आ गई हूँ ताकि संगत आराम से जुड़ जाए। जब तक और संगत जुड़ रही है तब तक हम मंत्र जाप शुरू कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। और जो भी संगत लाइव है, आपको अगर आ, मेरी आवाज़ ठीक से आ रही है तो प्लीज़ येस टाइप कर दीजिए। हालांकि मुझे कमेंट्स शो नहीं हो रहे हैं। संगत जी, आई होप आप सबको आवाज़ ठीक आ रही है। गुरु जी का लख लख शुक्राना जो सेम डे में उन्होंने दो सत्संग की सेवा बख्शी है। सो अनंतम शुक्राना गुरु जी महाराज, आपका बहुत बहुत शुक्राना।
और जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए संगत जी। आज गुरु जी महाराज की देखिए जैसे मर्ज़ी होती है, होता वैसे ही है। आ, क्योंकि आ, दो सत्संग थे और बैक टू बैक थे तो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई और आ, क्योंकि मुझे ग्रुप्स के नेम इतना अच्छे से याद नहीं रहते हैं बट लेकिन होता वही है, मैं अगेन कह रही हूँ, रिपीट कर रही हूँ कि जैसे गुरु जी की आज्ञा होती है और जहाँ गुरु जी ठीक समझते हैं तो वैसे वैसे हो जाता है। तो जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना। और I hope आपको आवाज़ ठीक से आ रही है। सारी संगत, प्यारी संगत जो भी लाइव जुड़ रही हैं, सबको जय गुरु जी। और क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स मुझे यहाँ शो नहीं हो रहे तो सबको जय गुरु जी। और बड़ी प्यारी बात है, बड़ी गुरु जी की मेहर है। अभी पाँच बजे जब सत्संग था, जब मैं लाइव आई थी तो मैंने गुरु जी महाराज के सामने एक प्यारी सी छोटी सी कैंडल जगाई। और क्योंकि संगत जी छोटी सी कैंडल है, आप देख सकते हैं ये छोटी प्यारी सी कैंडल है, टी लाइट कैंडल है। तो क्या हुआ कि मेरे मन में ये भाव आया, आज मेरे पास एक ही कैंडल थी उस टाइम ना, आ, मतलब जो बॉक्स था ख़त्म हो गया और यहाँ ऑफिस में सिर्फ एक ही कैंडल बची थी और वो मेरे पास यहाँ पड़ी थी। और मैं सोच रही थी कि गुरुजी चलिए शुक्र है आ, एक कैंडल है और मैं यहाँ पे लाइट कर देती हूँ, लेकिन आ, जब तक मेरा दोबारा सत्संग होगा, क्योंकि वो रात का था, तो मैंने सोचा कि पाँच बजे की अगर मैं जगाऊंगी तो फिर वो रात तक तो I think वो बढ़ जाएगी और मेरे पास और कोई तो है नहीं। और देखिए मैंने अभी वो ये चीज़ नोटिस की कि गुरुजी महाराज कितना मतलब नेड़े होके सुनते हैं उस बात को। और सत्संग सोचा था कि आठ नौ बजे का होगा, गुरुजी ने उसको शिफ्ट करके सात बजे का करवा दिया कि कोई बात नहीं, मतलब कि तू जो सोच रही है <laughs> और अभी भी वो कैंडल मेरे सामने जग रही है। सो अनंतम शुक्राना गुरुजी, मैं मैंने अभी ये चीज़ नोटिस की, आ, क्योंकि ये हमारी फीलिंग की बात है संगत जी कि हम कैसे फील करते हैं, गुरुजी हमें हर हमारी छोटी बात में कैसे नेड़े होके सुनते हैं, आंसर देते हैं और सब कुछ। Guruji Maharaj is always around us, with us. Guruji Maharaj एक बहुत लाइक ऐसे पॉजिटिव एनर्जी है जो हमें ऑल the time positive रखते हैं। Guruji is like divine light, वो हमेशा हमको कोशिश करते हैं कि कैसे अपनी संगत को, प्यारी संगत को पॉजिटिव रखें और उनको खुश रखें और कैसे उनकी लाइफ में से जो भी नेगेटिविटी है, जैसे कि कैंडल है, तो कैसे हमारी लाइफ में से जो नेगेटिविटी है उसको ख़त्म करना है, उसको दूर करना है। तो जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना गुरु जी, लख लख शुक्राना।
तो मैं अभी वही चीज़ सोच रही थी कि कैसे गुरुजी महाराज चेंज कर देते हैं जो उनको मंजूर होता है। तो इसका मतलब अगर हम सोचें कि हमारी लाइफ में कितने ऐसी सिचुएशंस हैं जो गुरुजी महाराज एकदम से हमारे लिए you know कि मान लीजिए हमें कुछ लग रहा है कि it's not working, हमारे फेवर में नहीं है, कुछ प्रॉब्लम है, तो गुरुजी कैसे चेंज कर देते हैं, कैसे हमारे लिए वो आ, मतलब बिल्कुल पॉजिटिव आउटकम कर देते हैं जो कि हमने सोचा भी नहीं होता कभी। And same happened with me also कि अगर मैं अपने आप को सोचूं कि, कि मैं कुछ भी नहीं थी, मैं गुड फॉर नथिंग, मुझे ऐसा लगता था कि मैं कुछ नहीं करती या कुछ कर नहीं सकती, या पता नहीं बहुत सारे क्वेश्चंस मन में आते थे, लेकिन गुरुजी आउटकम ही चेंज कर देते हैं। हमारी, हमारा जो लाइफ के प्रति जो नज़रिया होता है वो ही चेंज कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वही लाइफ जो हमें बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉब्लमेटिक या हमें ऐसे लगता है कि कितनी तकलीफ़ें हैं, कितनी प्रॉब्लम्स हैं, सब ऑब्वियसली ये पार्ट ऑफ लाइफ है, सब कुछ साथ साथ चलता रहता है, कुछ ना कुछ हर किसी की लाइफ में छोटा मोटा इश्यूज़ हैं, लेकिन गुरुजी महाराज हमें हेल्प करते हैं हमें उन चीज़ों में से उभारने की कि ये चीज़ कुछ भी नहीं है, आगे बढ़ो। ऑलवेज हमें पुश करते हैं कि आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, इस सिचुएशन में से निकाला तो फिर आगे बढ़ो। लाइफ कहते हैं चलने का नाम है, you always have to like you know चलते रहने का नाम है कंटिन्यूसली। बड़े प्यार से गुरुजी महाराज ने समझाया कि it's like a journey, ठीक है, जैसे एक जर्नी है, आप चल रहे हैं, चल रहे हैं, you can't stop. हाँ, ये ज़रूर है कि जैसे आप एक सफ़र पे चल रहे हैं, ठीक है, आप बस है, ट्रेन है, अ, सब ये लेवल्स हैं, ठीक है, तो जब आप कहीं भी जा रहे हैं तो ऑब्वियसली स्टॉप्स आते हैं छोटे-छोटे, है ना, कुछ भी आप बस में सफ़र कर रहे हैं तो छोटे-मोटे स्टॉप्स आते हैं, ठीक है। और फिर इसका मतलब ये तो नहीं है कि जहाँ आपने पहुँचना है वहाँ पहुँचेंगे नहीं, आप रास्ते में उतर जाएंगे, नहीं, क्योंकि आपको पता है कि आपने अपनी मंजिल तक पहुँचना है। तो सेम is with us, हमारे गुरुजी महाराज भी ऐसे ही करते हैं कि उनको पता है कि ये मेरी संगत है और पहुंचाना उन्होंने है, सब कुछ करना उन्होंने है, और सबकी जर्नी एक ही डायरेक्शन में जा रही है, सबको पता है, सबने जहाँ से कहते हैं ना कि शुरू हुए हैं वहीं जाना है सबने। तो बीच में जो रास्ता है उसको कैसे हमने तय करना है, हंस के, गा के, मुस्कुरा के, खुश रह के, क्योंकि जो भी तकलीफ़ें हैं नाइन्टी परसेंट ऑफ जो भी हमारी प्रॉब्लम्स है कुछ है, वो गुरुजी महाराज अपने पे लेते हैं। और सब कुछ कितनी बार गुरुजी महाराज ने दिखाया कि जो हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं वो गुरुजी महाराज कैसे अपने ऊपर लेते हैं और सिर्फ थोड़ी बहुत जो होती हैं वो हमें झेलने देते हैं, ठीक है ना। तो हमें हमेशा गुरुजी को thanks करना चाहिए, बजाय कि कंप्लेन करने की, बजाय कि ये सोचने की कि हम गुरुजी को कंप्लेंट करें, हम अपनी प्रॉब्लम्स हम मतलब you know कि क्यों ऐसे हो गया, क्यों ऐसे हो गया। हम, हमें अग्री करना चाहिए, हमें अपने गुरुजी महाराज के जो उन्होंने हमारे लिए प्लानिंग बनाई है, जो हमारे लिए रास्ता बनाया है, हमें उस पर अग्री करके प्यार से मुस्कुराते हुए चलना चाहिए। छोटी मोटी तकलीफ़ें चलती रहती हैं, इट्स पार्ट ऑफ लाइफ, क्योंकि कर्म कटवाने हैं गुरुजी ने। गुरुजी हमेशा कहते हैं कि कर्म तो कटवाने ही हैं, वो तो ज़रूरी है, नहीं तो उसके बिना तो कुछ पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और दूसरी बात ये कि हमें तो ये पता भी नहीं है कि पास्ट में हम क्या-क्या करके आए हैं, क्या है पिछले जन्म में हम क्या थे, हमने क्या किया, ये तो सब गुरुजी को पता है। गुरुजी नोज़ एवरीथिंग। तो गुरुजी ये कहते हैं कि पास्ट का जो तुमने किया है, ठीक है, वो भी उनको पता है, और जो प्रेजेंट में चल रहा है वो भी गुरुजी, अ, हमारे लिए बेस्ट कर रहे हैं। हम ये सोच के चलें, फ्यूचर का तो है ही है कि वो उनके हाथ में है, प्रेजेंट में भी गुरुजी महाराज हमारे लिए जो है बेस्ट है, वो best of the best Guruji Maharaj हमारे लिए कर रहे हैं। तो हमारा सिर्फ एक ही ये होना चाहिए कि जैसे वो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट। That means ये जो टाइम है वो बिल्कुल परफेक्ट है। जो भी आपको सेवा, जो भी गुरुजी महाराज हमें सेवा, मैं कहीं कल मैं सत्संग एक सुन रही थी और उसमें भी ये लिखा था कि जो भी आपको सेवा गुरुजी महाराज बख्श रहे हैं वो आपके लिए है, उसको बस आंखें बंद करके बस उसको फॉलो करते जाइए। और अगर गुरुजी महाराज को लगेगा कहीं कि ये चीज़ आपके लिए स-, अभी फ़िलहाल सही नहीं है या नहीं करनी है, तो गुरुजी महाराज अपने आप, अपने आप वो चेंज करेंगे। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल, अ, कि, अ, गुरुजी महाराज ने सेवा बख्शी सत्संग की, और जब उनको नहीं लगा गुरुजी महाराज को कि अभी नहीं करना, तो उन्होंने उस चीज़ को कुछ दिन के लिए मेरे लिए स्टॉप भी कर दिया कि नहीं अभी तुम सत्संग मत शेयर करो, अभी कुछ दिन बाद रुक के, ठीक है। तो ऐसे ही सेम ऐसे ही तो गुरुजी महाराज कुछ ना कुछ ज़रूर उनकी एक प्लानिंग होती है हर चीज़ के पीछे। अगर वो आपको ड्रीम दर्शन दे रहे हैं, ये हम सब जानते हैं कि ड्रीम नहीं है, ये एक्चुअल में गुरुजी महाराज की एक रियल में गुरुजी महाराज आपके अराउंड हैं और वो दर्शन दे रहे हैं। तो गुरुजी महाराज, अ, किसी भी रूप में, चाहे किसी इवन की, मैं ये मानती हूँ कि गुरुजी महाराज किसी पर्सन के थ्रू भी आपकी तरफ आके आपको किसी ना किसी रूप में, जहाँ हम सोच भी नहीं सकते कि इस रूप में भी गुरुजी महाराज आ सकते हैं और दर्शन दे सकते हैं, क्योंकि गुरुजी इज़ ओमनी प्रेजेंट और ये एक सच है, ये एक फैक्ट है। और कभी बटरफ्लाई के रूप में या कभी किसी पर्सन के रूप में, या, अ, आप ये आप मानेंगे नहीं, कभी-कभी क्या होता है कि हमारे बच्चे कभी हम किसी सिचुएशन में ऐसे उदास होके बैठे होते हैं और वो कोई ऐसी बात कर जाते हैं जो हमें लगता है कि ये गुरु जी का आंसर है मेरे लिए, ये गुरु जी ने बुलवाया है। इनफैक्ट गुरु संगत, जो गुरु जी खुद कहते हैं कि संगत में ही गुरु जी का वास है। और ऐसे ही similarly same happened with me. कुछ टाइम पहले, कुछ दिन पहले आ, मैंने ऑलरेडी अभी ये सत्संग शेयर किया था कि मैं काफ़ी परेशान चल रही थी, उदास चल रही थी और गुरुजी महाराज ने कैसे संभाला, कैसे मुझे मोटिवेट किया। और फिर उसके बाद क्या हुआ जी आ, कि गुरुजी महाराज ने अगेन किसी संगत के थ्रू उन आंटी ने मुझे कॉल किया और मुझे स्पेशली मैसेज भेजा कि ये जो आपकी जो भी आप प्रॉब्लम चल रही है, पता नहीं, कहते हैं पता नहीं मैं क्यों बोल रही हूँ। उन्होंने ऐसे बोला कि जो भी प्रॉब्लम चल रही है कोई बात नहीं, गुरुजी उसमें से आपको जल्दी ही निकालेंगे। और मतलब तो देखिए किसी ना किसी के थ्रू, किसी ना किसी के थ्रू गुरुजी महाराज, जबकि ना उन, मैं उनको जानती हूँ ना वो मुझे जानते हैं और मुझे नहीं पता, और मुझे नहीं पता और कैसे उनके मुँह से गुरुजी महाराज वचन निकालते हैं और कैसे वो मैसेज के थ्रू कांटेक्ट करवाते हैं। सो सिमिलरली और आ, हो सकता है कि हमारे मुंह से किसी के लिए निकलवाएं और किसी के मुंह से वचनों से हमारे लिए, हमारे लिए कोई मैसेज हो। तो हमेशा हमें अवेयर रहना है, हमेशा हमें अपने गुरुजी के चरणों में रहना है, हमेशा अवेयर रहना है और ये सोचना है कि सामने वाला कोई भी है, कुछ भी है, इट्स ऑल गुरुजी। किसी भी रूप में अगर हम ये सोच के चलेंगे तो हमसे गलतियां भी कम होंगी, हमारा माइंड भी साफ रहेगा और हम किसी से ईर्ष्या भी नहीं करेंगे, जिसे हम जेलसी कहते हैं कि जेलसी, ठीक है, क्योंकि किसी भी रूप में, जैसे अब मैं आपको एक छोटा सा सत्संग शेयर करती हूँ कि कुछ दिन पहले आ, मेरे भी मेरे भी माइंड मन में ये आया था कि ड्रीम में पहले मुझे दर्शन हुए कि एक आ, कोई सत्संग, एक आंटी है और ड्रीम में वो मेरे आती हैं और वो मुझे ऐसे, मैं ऐसे बैठी होती हूँ, वो मेरे सामने आती हैं और उन्होंने मुझे बोला कि मैं आपका सत्संग सुनती हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने उनको देखा हुआ है, मैं उनको देख के खुश होती हूँ। मैं कहती हूँ हाँ जी आंटी अच्छा, और मैं ऐसे देखती हूँ और क्योंकि मैं भूल रही हूँ क्योंकि मुझे उनका चेहरा याद नहीं आ रहा, लेकिन सपने में ऐसा लग रहा है कि देखा हुआ है उनको। और वो मुझे लेके जाती हैं और वो कहीं लेके जाती हैं और फिर मैं बेहोश हो जाती हूँ। लाइक इतनी क्लोज़ होती है मेरे, पता नहीं वो क्या बोलती हैं या क्या करती हैं और मैं गिरने लग जाती हूँ और मैं बेहोश हो जाती हूँ। और जैसे ही मैं बेहोश होती हूँ, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ अपने आप को उठाने की बहुत ज़्यादा, लेकिन मेरा बस नहीं चल पा रहा। और अचानक से मैं शाउट करती हूँ और मैं उठ जाती हूँ, जैसे गुरुजी महाराज मुझ में वो ऊर्जा लेके आते हैं और मैं उठती हूँ और मैं वहाँ से बाहर भाग के निकल के मैं उठ के देखती हूँ तो सब जगह अंधेरा अंधेरा और मैं भाग के अंदर आती हूँ और रोशनी होती है और साथ में मेरी मदर होती है और, और मैं इतना रोती हूँ और मैं उनको सब कुछ बताती हूँ। तो मुझे नहीं पता कि इस ड्रीम के पीछे गुरुजी महाराज मुझे क्या दिखाना चाह रहे थे या क्या बताना चाह रहे थे या क्या गुरुजी महाराज समझा रहे थे, बट इट्स ऑल गुरुजी, उनको पता है, उनको सब पता है कि गुरुजी महाराज को पता है कि हमारे लिए क्या राइट है, क्या वो किस चीज़ से हमको वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं, किस चीज़ में से हमको वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं उस टाइम। और हम लोग गुरुजी से कंप्लेंट्स ही करते रहते हैं या हमारे मन में आ, हमको लग रहा होता है जी हमारा ये ये चीज़ नहीं हो रही, लेकिन इधर गुरुजी हमको शायद हो सकता है हमारी लाइफ ब्लेस कर रहे हों। हमको लगता है जी कि उसके पास ये है वो है, लेकिन इधर गुरुजी महाराज हमारी हमको कहते हैं ना कि साँसें बख्श रहे हैं, वो पता नहीं क्या हमें हमारे लिए वो क्या कल्याण कर रहे हैं। तो अगर हम कंप्लेंट्स को छोड़ के अगर हम ये देखें कि शायद गुरुजी महाराज, शायद नहीं बिल्कुल गुरुजी महाराज हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत कुछ, तो हमको उस टाइम बिल्कुल एहसास हो जाएगा कि यस, कि गुरुजी हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं और हर पल करते हैं और पता नहीं कितने कष्ट अपने ऊपर लेते हैं। तो ये कुछ दिन काफ़ कुछ दिन कह लो या काफ़ी दिन जो ऐसे बीत गए, गुरुजी महाराज ने बहुत कुछ ड्रीम के थ्रू दिखाया, बहुत कुछ। एक दिन गुरुजी महाराज ने ये दिखाया, आ, पता नहीं क्योंकि हमारे माइंड में कभी-कभी चल रहा होता है या हम लोग कोई ना कोई गलती कर देते हैं या हमारे माइंड में आ जाता है आ, कि ऐसे वैसे थॉट्स, तो गुरुजी महाराज ने देखिए जो गुरुजी का जो स्वरूप था, स्वरूप है जो नीचे जो गुरुजी का स्वरूप है लॉबी में है, सेम गुरुजी का स्वरूप शिव जी का स्वरूप बन जाता है ड्रीम में। सुबह देखा मैंने कि जो गुरुजी का स्वरूप है वो शिव जी का स्वरूप बन गए हैं गुरुजी, और सब जगह वो चल रहा है। जैसे कहते हैं ना कि प्रलय मतलब आने वाली है, ऐसा कुछ कंपन सा हो रहा है, मतलब एवरीथिंग is vibrating, और मैं और मैं देख रही हूँ, मैं सुन रही हूँ, मैं गुरुजी को देख रही हूँ, मैं उनको भोग लगा रही हूँ दूध का चम्मच से, और मैं कह रही हूँ कि अब आपको पता है जो कुछ है, सब कुछ आपको पता है, सब कुछ आप जानी जानो, मुझे नहीं पता, तो मैं क्यों डरूँ। और मैं सिर्फ सब कुछ हो रहा है लेकिन मैं उनको भोग लगाने में, अब ये सब गुरुजी को पता है। मे बी गुरुजी महाराज ये दिखाना चाहते थे कि मैं ही शिव हूँ, मैं ही जिन जिनको हम जल अर्पित करते हैं, जिनकी हम पूजा करते हैं, क्योंकि वहीं पे मैंने शिव शिवलिंग स्थापित किया हुआ है और मैं जब जल हम चढ़ाते हैं तो मे बी गुरुजी महाराज यही दिखाना चाहते हैं कि मैं ही शिव हूँ जिनको तुम ढूंढ रहे हो, मैं ही वो, मतलब कुछ ना कुछ किसी ना किसी के थ्रू, किसी ना किसी ड्रीम के थ्रू गुरुजी महाराज हमें आंसर देते हैं, हमें बताते हैं, हमें समझाते हैं।
हर हर गुरुजी कोई ना कोई जो भी everything is related to Guruji आपको आंसर मिलेगा, चाहे वो सॉन्ग्स के थ्रू हो, चाहे वो आ, कोई ना कोई आप कहीं बाहर जाते हैं, आप ये देखते हैं कि हमेशा आ, कोई ना कोई गा, गाड़ी या कुछ ना कुछ आ, साथ में मिलता है और हमें ब्लेसिंग्स ऑलवेज दिखता है। तो ये गुरुजी महाराज की आ, की ही रचना है। वो ये दिखाते हैं कि वो हर पल हमारे साथ हैं, हर पल। कितने लोग कितने लोग जुड़ते जा रहे हैं दिन ब दिन, कितने लोग गुरुजी के साथ कनेक्ट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम एक पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, एक पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहे हैं। हम अच्छे you know जैसे गुरुजी महाराज हमें चाहते हैं कि हम अच्छे कर्म करें, अच्छे इंसान बने। गुरुजी सिर्फ हमसे यही चाहते हैं कि हम एक अच्छे इंसान बने, एक दूसरे की मदद करें, और हम तभी हम we are heading towards something beautiful, something bright, something positive, heading towards the divine, जिसे हम गुरुजी महाराज कहते हैं ना कि हम रब की तरफ, उनके बताए रास्ते रास्ते की तरफ चल रहे हैं। तो फिर तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि कोई जीत नहीं है, जीत तो पक्की है। अगर आप अगर हम सच्चाई के रास्ते पर चलते हैं, अगर हम अच्छी ऑनेस्टी के साथ आगे बढ़ते हैं, तो फिर जीत ही जीत है, फिर कोई दो राय नहीं है। हाँ, कुछ टाइम आगे पीछे हो सकता है, ठीक है, आ, क्योंकि हर चीज़ का एक डिवाइन टाइमिंग है, हर चीज़ एक टाइमिंग पे है, वो गुरु जी डिसाइड करते हैं वो timing. We call it divine timing, Guru ji calls it divine timing because वो गुरु जी द्वारा निर्धारित की हुई है। तो अगर गुरु जी महाराज ने वो टाइम जो है तय किया हुआ है, तो फिर हमें तो उस पर कोई शक करना ही नहीं चाहिए, कोई हमें उस पर क्वेश्चंस नहीं उठाने चाहिए, कोई उस पर चीज़, आपके मन में भाव आया, मेरे मन में भाव आया, गुरुजी बहुत क्लोजली नेड़े होके सुनते हैं, बिल्कुल क्लोज होके सुनते हैं। जो भी हमारे मन में कोई भी भाव आता है, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेके, छोटी-छोटी चीज़ों को भी लेके, इनफैक्ट जब मैं गुरुजी महाराज से जुड़ी थी, शुरुआत की बात है, तो मैं एक बार एक सत्संग अटेंड कर सुन रही थी ऑनलाइन, और उस टाइम अच्छा हम होता है जनरली लेडीज़ की आदत कि जब कहीं आप जाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देखते हैं कि किसने क्या पहना है। तो I was watching satsang, listening to a satsang, और सत्संग के दौरान <clears throat> मुझे एक दिमाग में आया कि गुरुजी आ, आ, मतलब मैं ऐसे ही मन में, अपने मन में बात कर रही हूँ कि कितना अच्छा सूट है, आ, जो उनका सूट था, सिंपल था, but I think it's nice. और कुछ दिन बाद ही गुरुजी महाराज ने फटाफट वैसा ही सूट लाके मुझको दिलवा दिया कि ये लो, क्योंकि तुम्हारी नज़र उस पर थी तो ये लीजिए। तो सेम, तो इसका मतलब ये है कि गुरुजी महाराज की हर चीज़, लाइक जो आपके मन में भाव आते हैं, गुरुजी नोज़ एवरीथिंग। ऐसे ही जब मैंने फ़र्स्ट टाइम गुरुजी महाराज के दर्शन करने बड़े मंदिर जब गुरुजी महाराज ने बुलाया, तो उससे पहले भी मेरे माइंड में यही आया था कि गुरुजी जब मैं आपके दरबार पे जब भी आप बुलाओगे ना, जब भी आप बुलाओगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मैं आपके दरबार पे सूट पहन के आऊँ, मुझे सूट ही अच्छा लगता है पहनना, और क्योंकि आपको भी पसंद है और मुझे भी बहुत पसंद है इंडियन वियर, और तो मैं आपके दरबार पे, लेकिन सिलेक्ट आप करना। मैंने, मैं ऐसे बोल रही हूँ गुरुजी महाराज से कि गुरुजी आप सिलेक्ट करना। और आप मानेंगे नहीं संगत जी, फ्रॉम नो वेयर मुझे, हमें आइडिया नहीं था कि गुरुजी का बुलावा आ रहा है और दिसंबर में हमने जाना है, और लास्ट ईयर की बात है, लास्ट ईयर दिसंबर की बात है, और हम ऐसे ही रैंडमली मार्केट जाते हैं और ऐसे ही किसी एक छोटी सी शॉप पे जाते हैं और वहाँ पे ना रेडीमेड सूट्स, और मैंने कभी सोचा नहीं हुआ था कि मैं लूँगी, और मैं ये सोच रही हूँ कि वाओ, ऐसे ही बस जस्ट एंटर किए, वो दिखाना ऐसे ऊपर जैसे एक अलग से ही पड़ा हुआ था, जी गुरु जी की ब्लेसिंग वाला सूट मैं उसको मानती हूँ, उठाया, देखा, बस ठीक है, और ख़रीद के ले आए। अच्छा, आते वक्त मैं सोच रही हूँ गुरुजी ये जो आपने मुझे इतनी जल्दबाजी में ये जो मैंने सूट लिया है, आ, क्या मतलब कुछ है स्पेशल जो आप मुझे बताना चाह रहे हो? मन में मेरे ऐसी थॉट आया कि क्या कुछ स्पेशल है जो आप मुझे बताना चाह रहे हो, मतलब मैं एक्साइटेड होकर गुरुजी से पूछने लगी। और साथ ही देखिए उसके I think दो तीन दिन में ही हमारा प्रोग्राम बन गया दिल्ली जाने का, और मेरी ही नहीं सबकी शॉपिंग, सब गुरुजी डिसाइड करते हैं कि कौन क्या पहन के आएगा, चाहे वो मेरी डॉटर है, चाहे वो मेरी मदर है, चाहे मेरे फादर है, जो भी है, ऑल सिलेक्टेड बाय गुरुजी। और फिर गुरुजी ने फूलों की तरह, क्योंकि उस टाइम इतनी ठंड थी, क्योंकि इतनी धुंध थी, और फर्स्ट टाइम गुरुजी महाराज ने दर्शनों के लिए बुलाया। It was a it was Monday, Monday का दिन था, और जब बुलाया तो जब मैं, जब एकदम से प्रोग्राम बना तो सारे कहने लगे कि नहीं नहीं ठंड बहुत है, ये है वो है, धुंध इतनी पड़ रही है, तू क्या कर रही है, ये है वो है। तो मैंने गुरुजी को सिर्फ इतना बोला कि गुरुजी मुझे नहीं पता कि अगर आपकी आज्ञा है, अगर आप आपका बुलावा है तो कुछ भी करके प्रोग्राम आप बना दोगे, मैंने अब ये आपके ऊपर छोड़ दिया है। और जैसे ही मैंने ये बोला और उसके बाद अचानक से अपने आप सब मान गए, और मैंने उनको ये बोला कि तुम्हें ड्राइव करने की ज़रूरत नहीं है, हम बस गाड़ी बुक करेंगे और चले जाएंगे। और बस इतना बोलने की देर है और सब अपने आप मान गए। और आप मानेंगे नहीं संगत जी कि इतनी धुंध के बावजूद जब हम when we stepped out, हम सुबह पाँच बजे निकले थे यहाँ से पंजाब से, और ऑब्वियसली बहुत टाइम लगता है, तो जब हम यहाँ से निकले अंधेरा था, लेकिन रास्ते में बिल्कुल क्लियर मौसम, एक ज़रा भी धुंध नहीं थी। इनफैक्ट आती बारी में भी रात को कोई धुंध नहीं थी। और जब हम पहुँचे, जैसे ही हम दिल्ली पहुँचे और जब हम ब्रेकफास्ट वहाँ पे कर रहे थे कहीं, और वहाँ पे ही मैसेज आ गया टीवी में कि आज ही रात से दोबारा लॉकडाउन लग रहा है। और हमने गुरुजी को इतना शुक्राना किया कि हमने बहुत अच्छे गुरुजी महाराज ने दर्शन दिए। <clears throat> और इतने सुंदर फूलों की तरह लेके गए, फूलों की तरह लेके आए और इतने अच्छे दर्शन हुए और हमने प्रसाद हमें मिला और बस हम बहुत अच्छा वापस आ गए। और देखिए वहाँ पे जब हम गए, <clears throat> गाड़ी से उतरे, वहाँ पे जो सेवादार थे बहुत अच्छे थे, क्योंकि मेरे फादर थोड़ा बहुत ज़्यादा लाइन में खड़े नहीं हो मतलब सक रहे थे, तो उन्होंने फटाफट उन्होंने बोला अच्छा आप वहाँ से आए हो इतनी दूर से, ठीक है आप यहीं से निकल जाओ और चले जाओ। और फटाफट हम लोग अंदर गए, दर्शन किए गुरुजी के। और, और एक छोटा सा प्यारा सा सत्संग कि क्या हुआ कि जब प्रसाद जो मिल रहा था उस दिन I think samosa प्रसाद था और साथ में कुछ मीठा दे रहे थे, I think gulab jamun पर शायद। और देखिए संग संगत जी, उस सबके डब्बी में सेम प्रसाद था, लेकिन जो मेरी डॉटर को जो बॉक्स मिला छोटा सा प्रसाद वाला, उसके अंदर डोनट, डोनट नहीं वो चॉकलेट मफिन सा था, और सिर्फ उसके बॉक्स में था। मतलब क्योंकि गुरुजी को पता था कि ये बच्चा है, ये वो खाता है। मतलब मैं, गुरुजी की ब्लेसिंग्स हैं ये कि सबके बॉक्स, हमने जितने भी बॉक्स खोले, हम पांच जने थे, सबके बॉक्स में सेम प्रसाद और उसके बॉक्स में सिर्फ एक मफिन। तो ऐसे गुरुजी महाराज अपनी संगत को ब्लेस करते हैं। ऐसे गुरुजी महाराज हमें जब गुरुजी का बुलावा होता है, जब गुरुजी महाराज चाहते हैं, तो ऐसे ऐसे गुरुजी महाराज कनेक्ट करते हैं। सेम ऐसे ही एक बार ऐसे हुआ कि हम गुरुजी महाराज ने डुगरी बुलाया, और जब डुगरी मंदिर बुलाया तो क्या हुआ कि मेरी डॉटर मेरे साथ गई थी। अब बच्चे आपको पता है कि बहुत तंग करते हैं, तो जब हम वहाँ गए तो वहाँ पे बहुत जैसे संगत थी, तो वो थोड़ा सा घबरा गई देख के। अब घबरा गई तो फिर वो रोने लग गई बहुत ज़्यादा और हमें तंग करने लग गई, और मैं भी बहुत परेशान हो रही थी। तो मैंने गुरुजी को बोला, मैं कहा गुरुजी ये बहुत परेशान कर रही है, अब आप ही कुछ करो। तो क्या हुआ कि संगत जी उसी टाइम जैसे उन्होंने ना थोड़ी सी जैसे थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी संगत को जाने दे रहे थे आगे, तो मैं और मेरा जो भाई था वो हम पीछे थे, और मेरी डॉटर को और मेरी मम्मी को उन्होंने बोला कि आप आगे निकल जाओ, और वो लोग आगे निकल गए। तो ओके, फिर हमें नहीं पता, फिर थोड़ी सी वो आगे चले गए, हम लोग वहीं खड़े थे। और जब हम उसके पास पहुँचे आगे तो वो बड़ी खुश होके भाग के हमारे पास आ रही, तो मैंने कहा पता नहीं क्या हो गया, तो अभी तो ये रो रही थी और अब हंस रही है, भागती हुई आई फटाफट और कहती मम्मा ये देखो किसी अंकल ने मुझे गुरुजी का ये ब्रेसलेट जो है वो दिया है, गुरुजी का स्वरूप, तो ब्रेसलेट। तो वो इतनी खुश थी, ब्लैक कलर का, और आप बिलीव कीजिए बिल्कुल उसी के साइज़ का, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, she is six plus है ना, तो छोटी कलाई है, तो उसी के नाप का बिल्कुल बना हुआ छोटा ब्रेसलेट, हमारे जैसे ब-, ब-, बड़े ब्रेसलेट हैं, तो उसके लिए उसी के साइज़ का गुरुजी महाराज ने ब्लेसिंग भेजी ब्रेसलेट की, और किसी अंकल ने उसको, वो इतनी खुश हुई। और गुरुजी महाराज, और मैं ना गुरुजी को लाइन में खड़े होकर कम मतलब ऐसे बोल रही थी, मैं कहा गुरुजी बहुत ज़िद्दी है ये, अब आपने ही संभालना, मुझे तो कुछ नहीं पता कि ये ऐसे करती है कई बार बहुत ज़्यादा।
अच्छा, कल भी सेम ऐसे ही हुआ। कल गुरुजी महाराज ने सत्संग में देखिए बुलाना था बहुत टाइम के बाद, आ, क्योंकि यूजुअली पता नहीं मैं इतनी संगत को जानती नहीं हूँ तो इतना जान नहीं पाती, तो मुझे इतना पता नहीं है। लेकिन हाँ जी, गुरुजी अगर सेवा बख्शते हैं ऑनलाइन, ये गुरुजी महाराज को पता होता है कि कब उन गुरुजी ने बुलाना है कब नहीं बुलाना, जब भी आज्ञा हो। तो गुरुजी ने कल बुलाया। कल कल भी ऐसा ही था कि मेरी डॉटर मेरे साथ गई, हम वहाँ पे सत्संग में बैठे थे और ओपन में था काफ़ी, और किसी ने इनॉग्रेशन था तो उन्होंने सत्संग था वहाँ पे। गुरुजी महाराज का बहुत अच्छा स्वरूप लगा हुआ था, एवरीथिंग वाज सो। और जब हम वहाँ बैठे हुए थे तो मेरी डॉटर फिर से तंग कर रही थी, वो वहाँ बैठी हुई थी, तो क्योंकि मैं उसको घर भी छोड़ के नहीं जा सकती हूँ, तो जब मेरे पास बैठी थी तो मैंने कहा गुरुजी अब कुछ आप देखो, ये बहुत तंग कर रही है और मैं ना ऐसे मतलब मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है। और आप आप मानिए वो सो गई थोड़ी देर में <laughs> वो वहीं सो गई थोड़ी देर के लिए भी, कोई बात नहीं, गुरुजी कहते हैं अब तू आराम से बैठ जा। फिर थोड़ी देर बाद फिर वो उठ गई। लेकिन गुरुजी महाराज ना कोई ना कोई ज़रिया <laughs> बनाते तो कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर करते हैं ताकि हमें मतलब हमें वो हमेशा रियलाइज़ करवाते हैं कि मैं तुम्हारी हर बात सुन रहा हूँ, everything I am listening, everything. अभी भी अभी भी कुछ देर पहले भी ऐसा ही हुआ, जैसे मैंने आपको अभी कैंडल का ये बताया, सेम अभी मैं कुछ देर पहले सत्संग शेयर कर रही थी दूसरे ग्रुप में, क्योंकि आज गुरुजी की आज्ञा थी कि दो ग्रुप में होगा तो दो ग्रुप में सेवा गुरुजी ने बख्शी, तो गुरुजी का शुक्राना। तो जब हम सत्संग शेयर कर रहे थे तो उसमें मैंने वो कटी पतंग वाला सत्संग शेयर किया कि गुरुजी आ, मतलब आ, मैं तो एक कटी पतंग थी तो आपके मतलब बस आपने डोर संभाल ली, ठीक है ऐसे। तो और जैसे ही जब मैंने सत्संग ओवर हुआ और जब मैंने गुरुजी का वो मैसेजेस आ रहे थे तो वो स्क्रॉल किया और उसमें नीचे लिखा हुआ था कि सतगुरु मैं तेरी पतंग हवा विच उड़दी जावांगी, साइयां डोर हथों छड्डी ना मैं कट्टी जावांगी। और कुछ मैसेज और भी लिखा हुआ था कि गुरुजी कुछ भी हो लेकिन जो कटी पतंग है वो बस आप ही के चरण में आपके द्वार आके गिरे, बस मैं यही चाहती हूँ। उसमें ये लिखा हुआ था इतना ब्यूटीफुली कि कुछ भी हो, चाहे कटी पतंग है कहीं भी है, बस कहीं और ना गिरे, सिर्फ आपके द्वार पे आकर गिरे। तो गुरुजी महाराज ऐसे क्लियर कर देते हैं कि यस, कि गुरुजी महाराज आपका हर एक भाव, आपका हर एक जो भी आपके मन में आ रहा है इस टाइम गुरुजी सुन रहे हैं। चाहे संगत है चाहे कोई भी है, जो भी जुड़े हुए हैं, कुछ भी है, जिसके मन में भी जो भी भाव चल रहा है, गुरुजी महाराज क्लोजली उसको सुन रहे हैं और उसका आंसर भी दे रहे हैं किसी ना किसी चीज़ के थ्रू। तो इसका मतलब ये है कि गुरुजी जब अगर इतना क्लोजली सुन रहे हैं तो हमें भी बिल्कुल क्लियर रहना है, हमें भी बिल्कुल मतलब अपना मन जो है वो बिल्कुल साफ रखना है, शांत रखना है और हमें ये देखना है कि गुरुजी महाराज हमको हमेशा वॉच कर रहे हैं, हमारे एक हर एक मूव को वॉच कर रहे हैं कि हमारे मन में कहीं किसी के लिए कोई बुरी इल फीलिंग्स तो नहीं आई, कहीं कोई ऐसी कोई बात तो नहीं आई जो हमारे हमारे जो हमें अपने मन में नहीं लानी चाहिए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। सो गुरु जी का लख लख शुक्राना, अनंतम शुक्राना गुरु जी कि आप हमेशा हमारे अंग संग रहते हो और किसी ना किसी के थ्रू आप आंसर ज़रूर देते हो। जैसे मैंने बताया कि उस आंटी ने रैंडमली देखी है, और ये देखिए सत्संग के लिए भी, क्योंकि मैं कभी सत्संग पे नहीं गई, ठीक है। और 2019 में सबसे पहले गुरुजी ने जब जोड़ा था तब बुलाया था, तब मैं सत्संग पे गई थी और तब बस तब सत्संग पे गई थी। और कल देखिए रैंडमली कोई आंटी ने मुझे मैसेज किया था कि मैं आपके सत्संग सुनती हूँ, और फिर अचानक से उनका एक दिन मैसेज आया कि आंटी यहाँ पे सत्संग है और आपके वहाँ पे राउंड है, तो आप जा सकते हो अगर आप जाना चाहो तो। और उन्होंने मुझे वो इनविटेशन वो भेज दिया और वहाँ से मैंने पढ़ा और जैसे गुरुजी की आज्ञा थी और मैं चल मतलब चल पड़ी अपनी मदर को लेके। तो देखिए सेम ऐसे होता है जब गुरुजी महाराज की आज्ञा हो तो चीज़ें अपने आप अपने आप हमारी लाइफ में अनफोल्ड होने शुरू हो जाती हैं, जैसे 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 गुरुजी चाहते हैं, तो इन अ पॉजिटिव वे, ठीक है। अगर गुरुजी कुछ चाह रहे हैं तो वो आपको ज़रूर उस दिशा में आपको you know ज़रूर चाहेंगे कि आप आप अपना जो भी है वो सारा ध्यान अभी उसमें लगाओ। अगर गुरुजी कुछ नहीं चाहेंगे तो वो भी आपको साइंस देंगे कि this is not good for you right now, अभी आप ये मत करो। तो और हमें उस चीज़ से दूर भी रखते हैं। ये एक बहुत, ये एक फैक्ट है कि अगर कुछ चीज़ गुरुजी को लगता है कि ये अभी आपके लिए ठीक नहीं है तो गुरुजी महाराज हमें उस चीज़ से दूर रखते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि गुरुजी महाराज सुन नहीं रहे और वो देख नहीं रहे या गुरुजी को कुछ पता नहीं है। नहीं, गुरुजी नोज एवरीथिंग। गुरुजी हमें क्लोजली वॉच कर रहे हैं और हमारे हर एक मूव को देख रहे हैं और उस टाइम हमको पता है कि हमारे लिए ये अच्छा है कि नहीं अच्छा है। अच्छा होगा तो अपने आप अनफोल्ड हो जाएगा, अपने आप आ जाएगा, नहीं होगा तो नहीं। तो Guruji is always there for us, Guruji is always around us, हमेशा हमें सपोर्ट कर रहे हैं, हमेशा हमें संभाल रहे हैं, हमेशा हमारी मदद कर रहे हैं। चाहे Dream में, सपने में भी गुरुजी महाराज हमेशा हमारे साथ होते हैं। सपने में भी वो हमें गिरने नहीं देते, हमें कुछ होने नहीं देते, तो रियलिटी में कैसे? Dream में भी कितनी बार मुझे एक बार Dream भी आया था अपनी डॉटर का कि मेरी डॉटर को कोई ना ऐसे कोई उठा के ले गया है और अचानक से देखिए बजरंग बली के रूप में आ, क्या होता है कि उस टाइम मैं ना बजरंग बली का पाठ करती थी बहुत, तो गुरुजी महाराज ने ना दिखाया Dream में कि एक बहुत बड़ा हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है और उसके ऊपर लिखा हुआ है ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय।
और गुरुजी महाराज, और जैसे ही मैं डर के भागती हूँ ना, मतलब बाहर, तो मंदिर बना हुआ देखती हूँ, तो बस गुरुजी मुझे ये दिखा देते हैं कि देख मैं यहाँ पे हूँ और नो एंट्री, यहाँ पे कोई कुछ गलत नहीं हो सकता। वहीं मेरा ड्रीम खुल जाता है। कितनी बार मतलब Guruji Dream में भी हमें प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। और गुरुजी द्वारा जो मुझे ऐसा लगता है कि गुरुजी की प्रेजेंस में अगर कोई भी ड्रीम है, कुछ भी है, that is reality only. Guruji का वे है, कोई भी आप, कोई भी, क्योंकि गुरुजी दूरदर्शी हैं, उनको बहुत पता है कि कोई जो भी हमारे लाइफ में आने वाली कोई प्रॉब्लम कुछ भी हो तो गुरुजी पहले ही देख लेते हैं दूर से, ठीक है। और वो किस तरीके से उसको टालते हैं, किस तरीके से, वो सब कुछ गुरुजी को पता है। तो नथिंग इज़ नेगेटिव, कुछ भी नेगेटिव नहीं है। जैसे आ, पहले मेरी एक बार क्या हुआ था कि <clears throat> मुझे कुछ साइंस मिल रहे थे कि कुछ ठीक नहीं चल रहा, गुरुजी का ब्रेसलेट जो स्वरूप था वो भी निकल के ऐसे टूट गया, मैं इतना घबरा गई, मेरे जो ऑफिस का प्लांट था वो भी सूख गया, पता नहीं क्या क्या, इवन कि जैसे बड़े अजीब से ड्रीम्स आ रहे थे, एक दिन जोत भी बढ़ गई उसमें ड्रीम में, ठीक है। लेकिन मुझे गुरुजी ने ये रियलाइज़ करवाया, मैं गुरुजी महाराज के आगे बैठ के बहुत रोई, मैं कहा गुरुजी I know कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन मुझे पता है कि आप संभाल रहे हो और आप संभाल, आपको पता है कि क्या क्या कैसे करना है। तो कोई क्वेश्चन नहीं बनता, कुछ भी सवाल ही नहीं होता कि हम गुरुजी को क्वेश्चन करें किसी चीज़ के लिए। हाँ, लेकिन हम अपने भाव ज़रूर रख सकते हैं गुरुजी के आप बिल्कुल आगे कि गुरुजी हम ये फील कर रहे हैं, या ऐसा जो भी आपके मन में उस भाव आ रहे हैं आप रखिए गुरुजी के आगे, पर नॉट इन अ वे कि हम कंप्लेंट कर रहे हैं या फिर नॉट इन अ वे कि uh, हम गुरुजी पे शक कर रहे हैं और उनसे ज़बरदस्ती कुछ मांग रहे हैं, नहीं। इन अ सिंपल मैनर आप अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कीजिए गुरुजी के आगे, सरेंडर कीजिए कि मुझे पता है आप जो करेंगे मेरे भले के लिए ही करेंगे, जो करेंगे। अगर कोई दुख तकलीफ़ भी आई है, इसका मतलब या तो वो आपके लिए कोई लेसन है या इसमें आपका कुछ ना कुछ गुरुजी ने कल्याण करना है ज़रूर, ठीक है ना। तो ये दो तरीके से चलता है। तो ज़रूर मतलब या तो लेसन होगा जो आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, आपका साइकिल है, आपको वो कंप्लीट करना है, या फिर इसका मतलब ये है कि गुरुजी महाराज कुछ ना कुछ टाल रहे हैं, कोई कुछ भी है। तो दोनों ही केसेस में इट्स कि गुरुजी आपका भला ही चाहते हैं, हमारा भला ही चाहते हैं गुरुजी महाराज, ऑलवेज ऑलवेज। तो मैं गुरुजी को हर पल शुक्राना करती हूँ, जो कुछ नहीं हुआ उसके लिए भी गुरुजी बहुत बहुत शुक्राना, और जो कि जो हो के बीत गया उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्राना। और बाकी हमें ये पता है कि आने वाले टाइम में भी गुरुजी ही सब कुछ संभालेंगे, तो हमें सिर्फ सरेंडर करना है, अनंतम शुक्राना करना है गुरुजी का ऑलवेज, और उनके कहे के अनुसार ही चलना है हमेशा। सो गुरुजी को ही पता है, गुरुजी जानी जान है, आ, कोई डाउट नहीं है। हम बस गुरुजी महाराज के बताए हुए रास्ते पे चलते जाएं और जैसे जैसे गुरुजी महाराज कहते जाएंगे। देखिए जैसे फॉर एग्जांपल आज आ, मतलब ये छोटे सी कैंडल की है बात, छोटी सी कैंडल की नहीं है बात, हमारे मन के भाव की है कि गुरुजी महाराज अगर हमारे मन में कोई एक प्यारा सा भाव आया है तो गुरुजी महाराज कैसे उसे पूरा करते हैं। अगर मैं ये सोच रही थी कि आज गुरुजी मेरे पास ये एक ही कैंडल है और कैसे होगा, तो गुरुजी महाराज ने उस एक कैंडल के जगते हुए गुरुजी महाराज ने दोनों सत्संग कंप्लीट, मतलब वो दोनों सत्संग की सेवा उन्होंने वो करवाई। क्यों? क्योंकि मन में एक भाव ऐसा आया है। तो अगर कोई पॉजिटिव भाव आया है तो इस, इसका मतलब गुरुजी ने सुना है ना। सिमिलरली अगर कोई नेगेटिव भाव आया होगा तो वो भी सुना होगा मेरे गुरुजी महाराज ने। अगर मेरे मन में कोई गलत विचार आया होगा तो गुरुजी ने सुना होगा। तो Guruji I am very very sorry अगर मन में कोई भी गलत भाव आया हो या कोई जेलसी वाली भावना आई हो या किसी के मन में किसी को देख के कुछ ऐसा मन में भाव आया हो तो तो भी माफ़ कर माफ़ कर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कभी कभी हम चाहते नहीं हैं बट हमारे मन में मतलब क्रॉस कर जाता है you know तो गुरुजी उसके लिए भी I am sorry. और गुरुजी से कहते हैं कि कोई कोई वक्त नहीं होता शुक्राना का, कोई वक्त नहीं होता सॉरी मांगने का। जब जागो तभी सवेरा। ऑलवेज ऑलवेज गुरुजी कहते हैं हमेशा माफ़ी मांगते रहना चाहिए, हमेशा माफ़ी मांगते रहना चाहिए। गलती हुई है नहीं हुई है पता ही नहीं है हमें, क्योंकि इनडायरेक्टली भी हो जाती है और इन अनइंटेंशनली भी हो जाती है कभी कभी, क्योंकि इंटें अगर कई बार इंसान की इंटेंशंस अच्छी होती हैं लेकिन वो गलती कर देते हैं, तो सॉरी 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 बोलते रहना चाहिए, मांगते रहना चाहिए। You never know कि हमसे क्या गलती हुई है, क्योंकि गुरुजी महाराज बहुत बड़े दानी हैं। आज मैं एक छोटी सी एक बहुत छोटी सी एक वो कथा कह लीजिए या जो कह लीजिए कि वो एक शेयर कर रहे थे अंकल और सत्संग कह लीजिए, तो उन्होंने बोला कि जो गुरु होते हैं कि कोई एक राजा थे और उनके वो बहुत बड़े राजा थे, तो उनके भी एक गुरु थे, उन्होंने धारण किए थे। तो वो अपने गुरु को कहते हैं कि उन्होंने ना जैसे ठंड में ऐसे ही बैठे हुए थे, उन्होंने कुछ लपेटा नहीं हुआ था, तो वो जो उनके शिष्य थे वो कहते कि मतलब वो शिष्य थे पर थे तो कहीं के राजा, तो उन्होंने बोला कि आप ये कंबल ओढ़ लीजिए या कोई, तो उन्होंने बोला कि आ, मुझे तो कुछ नहीं हो रहा, लेकिन अगर तुझे ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है तो ये पास में जो लोई पड़ी है मुझे लपेट देना। तो लप, तो जैसे ही वो उठाते हैं वो शॉल, तो उसके नीचे आ, कटे हुए सर पड़े होते हैं, जो कि राजा ने इतने लोगों को you know परास्त करके जो भी करके उन्होंने ऐसा किया, जो उनके जो बुरे कर्म थे। तो वो राजा खुद ही डर जाता है जब वो शॉल उठाता है और वो देखता है कि ये सब कुछ मैंने किया है। तो गुरुजी, तो उनके गुरु कहते हैं कि अब तुम ही बताओ कि मैं तुम्हारे गुनाहों को ढकूं या अपने आप को ढकूं। तो गुरु ऐसे होते हैं।
मुझे क्षमा कर कीजिए गुरुजी, मुझे पूरी स्टोरी नहीं पता, हाँ, लेकिन जितना स- मैंने सुना और समझा वो यही था कि गुरु हमारे हर जो भी हमारे छोटे बड़े कुछ भी गुनाह हैं वो हमेशा हमेशा हमें आके आगे आके ऐसे हमें प्रोटेक्ट करते हैं, हमेशा हमें प्रोटेक्ट करते हैं कि कोई बात नहीं, कुछ नहीं है, मतलब हर चीज़ का वो अपने ऊपर ले लेते हैं। कुछ भी हमारे मुंह से गलत निकल गया, कुछ भी हो गया, वो अपने ऊपर ले लेते हैं। हमसे कोई गलती हो गई तो वो गुरुजी महाराज हमें ऑलवेज प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। तो फिर हम, हमें सिर्फ इतना तो हम कर सकते हैं कि गुरुजी से, ये ज़रूरी नहीं है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि हमने कुछ गलत नहीं किया तो माफ़ी क्यों मांगे। माफ़ी मांगने से हम छोटे नहीं हो जाते, और वो भी अपने भगवान के सामने खुल के माफ़ी मांग लीजिए, खुल के, खुल के कि हमें माफ़ कर दीजिए, ज़रूर हमसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई गलती हुई होगी, हमें क्षमा कर दीजिए भगवान जी, गुरु जी महाराज। और वैसे भी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी कुछ ना कुछ छोटी मोटी वो गलतियाँ होती रहती हैं, तो गुरुजी तो कितने, और गुरुजी हमें भी ये कहते हैं, हमें भी ये कहते हैं कि अगर आपको भी ऐसा लगता है कि किसी ने कोई गलती की है, अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप भी अपना बड़ा दिल रखिए। बीइंग अ संगत, गुरु संगत, हमें भी बहुत बड़ा दिल रखना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं, क्या होता है कि जब हम आ, किसी को कुछ बोलते हैं या कि कुछ अपने मन में रखते हैं ना गिला शिकवा, तो उससे सामने वाले को तो कुछ नहीं पता, आप एनर्जी तो ब्लॉक कर रहे हैं, अपनी एनर्जी भी ब्लॉक कर रहे हैं, क्योंकि आप अपने मन को दबा रहे हैं, आप अपने मन में बहुत कुछ दबा दबा रहे हैं, तो वो भरता भरता इतना अंदर से you know बिल्कुल एकदम क्लोज्ड हो जाता है, ठीक है ना। तो it's better कि हम एक्सप्रेसिव बने, it's better कि हम बड़े बड़े इंसान तब बनता है जब वो इंसान आ, सामने वाले को माफ़ करना सीख जाता है। बड़ा इंसान तब बनता है। ये नहीं कि ठीक है इग्नोर करना अलग बात है, लेकिन मन से चीज़ों को बिल्कुल निकाल देना कि नहीं, कोई मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसने ये बोल दिया, उसने ये कर दिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्योंकि गुरुजी कह रहे हैं कि जो, गुरुजी का कितनी बार मैसेज आता है कि जो इंसान, जो मेरी बेटी, कितनी बार गुरुजी बोलते हैं जो मेरी बेटी चुप करके सब कुछ टॉलरेट करती है और उसको तो मैं सबसे पहले ब्लेस करता हूँ, और रही बात अगर कोई प्रॉब्लम हुई है तो उसके लिए मैं बैठा हूँ, उसके लिए आंसर्स देने के लिए मैं बैठा हूँ। कितनी बार मैंने देखा है कि अगर आप आंसर नहीं देते तो गुरुजी महाराज इनडायरेक्टली आपको, आप मतलब आंसर किसी को दे देते हैं आपकी जगह। तो इसका मतलब ये है कि गुरुजी महाराज अगर हमारी पॉजिटिव मन के भाव पढ़ रहे हैं, नेगेटिव भी पढ़ रहे हैं, हर चीज़ पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, सुन रहे हैं एवरीथिंग, तो इस, इसका मतलब सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है, सब कुछ। तो we should be very clear, we should be very transparent, we should be very very like honest, you know, कि जितना कोशिश करें, जितना कोशिश करें। लाइक जैसे कि एक बच्चा होता है कि बच्चों के मन में ऐसी वैसी कोई बातें नहीं होती हैं, यही तो बात है, गुरुजी यही कहते हैं, कहते हैं कि आ, मतलब जितने मर्जी कलर्स, जैसे हम मेकअप करते हैं, कुछ भी करते हैं, कहते हैं कलर्स ओढ़ना बड़ा आसान होता है, लेकिन रियल होना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। जैसे मान लीजिए कहते हैं ना बच्चा होता है, उसके ऊपर नो शेड्स नथिंग, सिंपल होना ही तो बहुत मुश्किल है। सिंपल होना बहुत मुश्किल है और बहुत सब कुछ पॉसिबल है। हम क्योंकि हम इन्फ्लुएंस में बहुत आ जाते हैं, आजकल सोशल मीडिया है, हम लोगों को देखते हैं, हम ये देखते हैं, वो देखते हैं, <clears throat> हम एक्टर्स को देखते हैं या हम न्यूज़ में पढ़ते हैं, तो हम बड़े जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, हमारे ऊपर उस चीज़ का रंग चढ़ जाता है। नहीं, there should be like a layer. कौन सी लेयर? वो मैं ये मानती हूँ कि वो जो एनर्जी है वो गुरुजी की होनी चाहिए। हम हमारे गुरुजी मेरे फेवरेट, मेरा फेवरेट कोई भी नहीं है, मेरे फेवरेट मेरे गुरुजी हैं सिर्फ। Guruji is my real hero, Guruji ही है our real hero, क्योंकि वो ही है सब कुछ। ये सब कुछ तो it's all you know, सब कुछ दिखावा है, लेकिन जो गुरुजी हैं वो एक्चुअल में हीरो हैं, एक्चुअल में सुंदर, एक्चुअल में वो हमारी जो लाइफ को ट्रांसफॉर्म करते हैं, एक्चुअल में जो प्रैक्टिकली सब कुछ करके दिखाते हैं सब कुछ। तो जब गुरुजी सब कुछ हैं, गुरुजी ऑलवेज प्रेजेंट, कौन मदद करता है आके हमारी? ऑलवेज गुरुजी। कौन हमको सिखाता है हाथ पकड़ के चलाना? गुरुजी। कौन हमारी दुख में मदद करता है? गुरुजी। तो फेवरेट कौन है? गुरुजी, बस। तो फिर उससे ऊपर कोई और नहीं है। तो अगर मुझसे कोई पूछता है ना who is your favourite, तो मैं कहती हूँ only Guruji. My Guruji is most beautiful, my Guruji is my favourite hero, सब कुछ वही है। क्योंकि जब भी जब भी दिल से मतलब दिल से क्या, वो तो गुरुजी महाराज तो ऑलवेज हम हमारे साथ ही रहते हैं, तो आ, हर बात को ही सुन रहे होते हैं, हर मन के भाव को ही पढ़ रहे होते हैं। तो गुरुजी is <laughs> my favourite और ऑलवेज हेल्पिंग। तो it's better कि हम गुरुजी के रंग में रंगे। uh, वो एक सॉन्ग है ना, अपने रंग में मुझको रंग ले, तो बस हमें अपने गुरुजी के रंग में रंगना है। कितने हमारे गुरुजी सिंपल, सिंप्लिसिटी प्लस कितने ग्रेसफुल, कितने अच्छे, कितने सुंदर, तो बिल्कुल नेचुरल। तो बस ऐसे ही हम सबको बन के रहना है, कोई दिखावा नहीं, कोई कुछ नहीं। और क्योंकि गुरुजी को पसंद भी नहीं है दिखावा, तो हमें इन्फ्लुएंस होके कि ये वो ऐसा कर रहे हैं तो हम ऐसा करें, या लोगों को देखा देखी ना कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, नो, कुछ नहीं दिखावे में रखा हुआ, या हम किसी को देख के कि उसने ये करा है तो मैं तो दो कदम आगे करके, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अपने आप जो गुरुजी ब्लेस कर रहे हैं वैसे वैसे हमें चलते जाना है, that's it. सब सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट। क्योंकि क्या होता है कि जितना भी इंसान के पास हो ना, गुरुजी मतलब कंटेंटमेंट होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अंदर की हैप्पीनेस होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम लोगों को देखते रहेंगे तो फिर तो हम, फिर तो ये सोचो कि पता नहीं दुनिया तो बहुत कुछ आगे पहुंची हुई है, तो वो सेटिस्फेक्शन तो आती नहीं है कभी कि ये आ जाए तो फिर वो वो आ जाए। जो गुरुजी हमें ब्लेस कर रहे हैं, जो वो दे रहे हैं, जो गुरुजी को लग रहा है कि इसके लिए ठीक है, तो वो बेस्ट है। तो गुरुजी आपका बहुत बहुत शुक्राना। और अब मैं इजाज़त लूँ आपसे और सारी संगत से भी जो भी जुड़ी हुई है, प्यारी प्यारी संगत, और गुरुजी महाराज, मुझे किसी के भी कमेंट्स नहीं शो रहे हैं, तो सबको जय गुरुजी, प्यारी संगत को जय गुरुजी। और गुरुजी महाराज जब भी आज्ञा देंगे तो फिर हम हाजिर होंगे। और सारी संगत को, प्यारी संगत को जय गुरुजी, अनंतम शुक्राना मेरे गुरुजी का लख लख शुक्राना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।